आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नो ओन वाला वेज पीज़ा तो अगर आपको मेरी रेशिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करना है आज हम बना रहे हैं वेज पीज़ा जिसके लिए लगने वाली यह सारी टॉपिंग मैंने ली है, लॉक्डाउन के वज़े से सारी कुछ चीज़े घर में अवेलेबल नहीं है, इसके लिए मैंने यह सारी चीज़े अवेलेबल थी जो मैं यूज़ कर रही हूँ, यह पनीर है तो आप पनीर भी यूज़ कर सकते है, जो भी आपको पसंद है यूज़ कर सकते है लेकिन अभी लॉक्डाउन के वज़े से से मार्केट में भी बिख रहें कुछ है नहीं, इसके लिए मैंने जो अवेलेबल था ही बना रहे हूँ, यह जो सास मैंने घर में बनाई आप देख सकते हैं तो यह बहुत और बहुत टेस्टी और बहुत ही बेटरीन इसका टेस्ट है आप यूज करके देखना ट्राइब अगर आपके पास यह तो आप ब्रिटानिया का पीजा चीज यूज कर सकते हैं तो आप चेदार और मॉजरेला का कॉंबिनेशन करके वह भी आप यूज कर सकते हैं अगर आपके पास यह है तो यह भी है इसका भी टेस्ट बहुत अख्चा है बहुत बेतरीन है तो आप हम बेस बनाते हैं उसके बाद हम यह सारा टॉपिंग यूज करेंगे पीजा बेस के लिए लगने वाला इंग्रेडियन्स लिया है मैंने दो कप मैदा लिया है यह कप से लेवल यही कप से मैंने यह दही लिया है देड़ कप यह तीन टेबल स्पून आईल लिया है शकर लिया है मैंने वन टीस्पून चीनी वन टीस्पून मैंने बेकिंग सोड आप अपने हिसाब से ले लेना अब हम इन सबको गुंद लेते हैं देखिए मैंने पड़ात लिया है इसमें हम मैदा डालेंगे और बेकिंग सोडा नमक चीनी यह सब हम इसमें मिलाएंगे एदे कोसा मिलाई उसके बाद हम इसमें डर्वी डालेंगे जए तव हम में कि से अएदे को दअए पडरी करेंगे तो को के हम इसको बुन देंगे दाही में इसको दर्वी के साहँ कि गुन यह देखिए इस तरह से यह देखिए शॉप्ट डो बनाना है में इसका यह देखिए हॉइल भी लेंगे हम थोड़ा सा इसमें बाकी हम बाद में यूज़ करेंगे यह देखिए इसको अच्छे से गून के इसका एक सॉफ्ट डो बनाना है हमें यह देखिए अब इसे उपर से बचा हुआ आईल है वह में लगा दूगी और इसे ढखके 15 मिनिट के लिए छोड़ दूगी यह देखिए इसको रेस्ट करने के लिए रखते है हम आईल को हाथ को लगा के हमने इसको सीधा कर लिया यह देखो इस तरह से अब हम इसे ढखके रखते है कर दो आटा किसे फुल गया है यह देखिए यह देखिए यह बाव़न भी उपर आया है आटा की वज़े से देखिए कितना अच्छे से फूल गया है अब हम इसके बैज बनाते है अब हम इसके तीन हिस्से करेंगे देखिए हम इसके अब तीन हिस्से करते हैं थोड़ा से मैदा मैंने हाथ को लिया है ऐसे लगा के यह देखिए वह बहुत फ्लफी हो गया है यह देखिए इस तरह से हमने तीन हिस्से कर लिया है अब हम बेश बनाते हैं यह देखिए आठे को मैंने तीन हिस्से कर लिया है अब हम बेश बना लेते हैं लेकिन उसके पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहते हूं जो मैंने यहां पर सेटप किया है यह दिखिए एक बरतन में मैंने नमक डाला है जो बारिक वाला आता है नमक वो नमक डाला है इसमें और स्टैंड रखा है इसमें गैस का जो उसके भाष हम दूर हम गवर antes रख या फिर किसी अधर बातन रहता है इसके नीचे तो भी बेस रहेंगा फिरंगा फिर भी चल सकता है तो वह हम ने लिया है तो मैंने वह ख़तीा है मैं पहले कशने ही लिए कि नहीं करें यहां दूसरी बात है के अब हम की बाइस बनाना शुरू करते है देखिये मैंने मकै का आठा लिया है इस तरह से अभ हम बेस बनाना शुरू करते हैं यहाँ पे क्रिपी होने के लिए मै ने मकैक Цाडा यूजकिया है हमें तोड़ा सा नीचे के पीज़ा यह हमें क्रिपी चाहिए इसलिए हम यह यूज कर रहे हैं अगर अगर आपके पास अममने का आटा नहीं है तो आप मैदा भी यूज कर सकते हो इसतरह से मैंने बेस को बना लिया है यह देखिए मैंने यह थाली ली है इसके साइज का मैंने बेस बनाया है अब हम यह थाली के ऊपर मक्कन लगाएंगे यह देखिए जो मसका होता है इस तरह से क्योंकि हमें इजी ली इसको निकालना के लिए दिक्वत नहीं होगी पीजा को इसके लिए हमें यह लगाना जरू इसको अच्छे से बैट गया है थाली पे अब हम इस पर फोक से यह लगा देंगे इसको ऐसे करेंगे क्योंकि हमारा फोक यह हमारा पीजा बेस फुले नहीं इसलिए हमने देखिए ऐसे कड़े कड़े लगाने आए देखिए मैंने पैन भी गरम करने रखा है क्योंकि नमक गरम होना ज़रूर है इसके लिए मैंने पहले ही 15-20 मिनिट पहले ही पैन गरम करने रख दिया है अब हम इस पर सास लगाएंगे कशा तैस देखिए हमें इस तरह से के थिए हमेशे फैर लाना है इसे इस तरह से लगाना है हए इसका तैस्स हमारी पिजा में आने वाला है इसका टेस्स बहुत बढ़ा है है आप ट्राय करना आपको जरूर पतसर आंगा आप बाजार सिंखा लाना भूल जाएंगे- 있으면 इस यह देखिए इस तरह से हमें यह सॉस लगानी है अब हम चीज डालते है इस तरह से हमें चीज डालनी है इसको यह देखिए इस तरह से हमने चीज डालनी है अब हम टमाटे लागा देखिए इस पे इस तरह से हमें अब हम टमाटे लागा देखिए टमाटे लगाने यह देखिए मैंने क्यूब में काटा है टोमेटो को क्योंकि मुझे क्यूब में पसन है अगर आपको स्लाइस पसन है तो आप स्लाइस में काटना जैसे आपकी मर्जी है मैंने कैप्सिकम भी उसी तरह से काटा है यह देखें हो पहाँ हम अब हम प्यास डालते मैंने प्यास भी चोटी वाली गीए है क्णरी प्यास की गड़िक होती है जॉत फीर की ल्गया कि करना हो प्हाइड यूज करती है अपने घर के प्यास को किसी अन्हें लांती है इसलिए मैंने यह यूज ति अज नहीं है आप मत अडूसरी करना हुआ जो आधर में हम उस करते हैं अब लो पना लगागे, उसका वी को अवरिया होता है वे रखुष्टरासे, पान लागे यह देखिए इस तरह से, हमने सब लगा दिया है और फिर से हम पुड़ी सी चीज दालते हैं फ्रेश है इसके हो जिसे वह देखो कैसी यह हो रही है इसके जिसी गुट्लिया यह देखिए इसे साइट से हमें मक्षन लगाना है क्योंकि हमारा बेस है वह हमें क्रिस्पी बनाना है यह देखिए जो बच्ची हुई साइट है आपर हम बेस लगा यह मक्षन लगाते है यह देखिए यह देखिए मैना बरतन अच्छे से गरम हो चुका है यह देखिए इस तरह से हमें थाली को अंदर रखना है गरम हो चुका है बरतन इसलिए मैंने फटकर यूज किये आप भी संबाल के ऐसे ही करना अब हम इसे ढग देते एक 10-15 मिनिट के लिए यह देखिए हमारा कैसे अच्छे से हो रहा है यह हमने पीज़ा जो रखा है वह देखो कैसे चीज भी कैसे अच्छे से मेल्ट हो रही है और कैसे अच्छे से खूल रहा है बाजू से देखो कैसे जो जैसे ओन में अच्छे से बनता है ना उसी तरह से हो रहा है श्राक्राण में बने comfort molी प्रवा तो सलेकिशות यहां वासिताए और यहाँ यहां यहाँ नहीं में खेता हैं पर इसमें अपने आप में ऊच्छे लिए हमेरे खरें में आपके ल Candie अगर आपके पास घर में ओन नहीं है तो आप ओन का मज़ा घर में ले सकते हैं यह देखिए हमारा यह सेक राए पीजा तब तक मैंने दूसरा भी रेडिक कर लिया है यह देखिए इस तरह से हमने दूसरा भी बना लिया है यह देखिए इसको भी मक्कन लगा रही हूँ उसके बाद हम उसको अंदर ट्रांसपर कर देंगे और दूसरा को लिए आंदर टांसुरन कर दिआ आपे पीजा का से संख आए & पूरा निखा स्लीड निञा थूटा उल Breathe लाल वाल भान चाहर गाल चाहर हमारा दूसरा वाला पीजा बन रहा है वो भी कितना बेहतरीन बना है आप जरूर ट्राय करना आप मैंने सफ कर लिया है आप भी आप को पसंद आएगा गयारेंटीड आपको पसंद आएगा बहुत ही टेस्टी है और यह कीसी जूसी है कोण चीजी बना है बहुत प्यारा मेरे अगले वीडियो में एक और वज़िदा रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक क्यार बाबाई